हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में चार्ज मैकेनिज्म अंडर gst को डिस्कस करेंगे, जहाँ पे हम Reverse Charge Mechanism क्या होता है जिसे RCM भी कहते हैं, या Forward Charge Mechanism क्या होता है ये भी डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही Reverse Charge Mechanism के जितने भी Important Provision हैं उन सबको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे चार्ज मैकेनिज्म अंडर gst। बेसिकली क्या मीन देता है? देखिए, चार्ज मैकेनिज्म मतलब होता है कि सिस्टम में एक प्रोसेस जिसके बेसिस पे हम ये डिटरमाइन कर पाएँ कि टैक्स किसको पे करना है, मतलब लायबिलिटी ऑफ टैक्स किसकी है, टैक्स की लायबिलिटी किस पे इम्पोज करनी है, किस पे डालनी है, कौन किस पे चार्ज करनी है, कौन पे करेगा, उसी को हम कहते हैं चार्जिंग मैकेनिज्म। ठीक है, तो बेसिकली जब भी गुड्स या सर्विसेज की सप्लाई होती है तो दो तरह की पार्टीज उसमें इन्वॉल्व होती हैं, है ना। कोई भी गुड्स या सर्विस हो, दो ही पार्टीज इन्वॉल्व होंगे, एक होगा आपका सप्लायर और दूसरा होगा आपका रेसिपिएंट्स, राइट। तो अब ये चीज़ कि, अ, ये जो सप्लायर या रेसिपिएंट्स हैं, इसमें से टैक्स पे करने की जो लायबिलिटी है वो किस पे डिपेंड करेगी, ये बात किस पे किस पे डिपेंड करती है, ये बात डिपेंड करती है चार्जिंग मैकेनिज्म पे, जो भी उन पे एप्लीकेबल होगा। अब ये चार्ज मैकेनिज्म कौन सा एप्लीकेबल होगा जिसके बेसिस पे हम ये डिटरमाइन कर पाएँ कि किसकी लायबिलिटी बनती है, सप्लायर की या रेसिपिएंट्स की, उसके लिए ये देखा जाएगा कि चार्ज मैकेनिज्म बेसिकली दो तरीके से होते हैं। इनके टाइप्स के बेसिस पे ही ये चीज़ फिक्स हो पाती है कि टैक्सेबिलिटी किस पे जाएगी या चार्जिंग सेक्शन मतलब चार्जिंग जो टैक्स है वो किस पे जाएगा, किस पे इम्पोज करना है। ठीक है, तो चार्ज मैकेनिज्म दो तरीके से होते हैं, एक होता है हमारा Forward Charge Mechanism, दूसरा होता है हमारा Reverse Charge Mechanism, राइट। अब देखिए, हमें अच्छे से पता है कि जो gst एप्लीकेबल होती है वो gst क्या होती है, goods and service tax होता है, जो कि सप्लायर बेस्ड टैक्स होता है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स होता है, है ना। तो ये बहुत सारी चीज़ें हमें gst के बारे में, उसके जब हम gst को समझते हैं उसी में वन वर्ड ये चीज़ें लिखी हुई होती हैं। तो जो Forward Charge Mechanism होता है बेसिकली ये क्या है, ये डिफ़ॉल्ट मैकेनिज्म है, मतलब जनरली एप्लीकेबल मैकेनिज्म जो है वो कौन सा है, Forward Charge Mechanism है, कि जनरली सभी गुड्स एंड सर्विसेज पे यही एप्लीकेबल होता है, इसीलिए इसको कहते हैं डिफ़ॉल्ट चार्ज मैकेनिज्म, मतलब यही होगा ही होगा। ठीक है, तो अब इसमें होगा क्या चीज़, इसमें होता क्या है कि जो टैक्स पे करने की लाइबिलिटीज़ होती है वो किस पे होती है, सप्लायर पे होती है। जैसा हमने यहाँ पे बात किया कि goods and services tax में ये कहा गया है कि सप्लायर बेस्ड टैक्स, इसका मतलब कि टैक्स किसको पे करना होगा, सप्लायर को। तो जनरली क्या होगा, जो सप्लाईज होती हैं उसमें टैक्स को पे करना पड़ता है, सप्लायर को पे करना पड़ता है। तो जब सप्लायर की ऑब्लिगेशन हो जाती है कि उसको टैक्स पे करना है, ये उसकी ओनस हो जाती है, तो हम उसको कहते हैं Forward Charge Mechanism.
क्लियर है? मतलब फॉरवर्ड चार्ज मतलब सामने सब कौन है सामने, मेन कौन है, सप्लायर। सप्लायर को टैक्स पे करना है। अब सपोज करिए एक एग्जांपल के लिए कि मान लीजिए कि एक बिजनेसमैन मिस्टर ए हैं और उनसे बी ने सामान परचेज किया, कुछ गुड्स या कुछ सर्विसेज परचेज की उन्होंने, ठीक है। तो ऐसी केस में गुड्स एंड सर्विसेज परचेज कौन कर रहा है, बी। तो बी क्या हो गया, रेसिपिएंट्स हो गए, और जो मिस्टर ए हैं वो क्या हो गए, सप्लायर हो गए। तो Forward Charge Mechanism क्या कहता है कि ए टैक्स पे करेंगे। अब ए टैक्स कैसे पे करेंगे, जब वो बिल बना के देंगे मिस्टर बी को तो उसमें वो उस गुड्स या उस सर्विसेज की प्राइस लिखेंगे प्लस gst का रेट एप्लीकेबल कर देंगे कि इस इस रेट से आपको टैक्स देना है। तो दोनों दोनों चीज़ को इंक्लूड करके, प्राइस प्लस टैक्स दोनों को इंक्लूड करके मिस्टर बी पेमेंट कर देंगे किसको, सप्लायर को। अब सप्लायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो टैक्स का अमाउंट है, जो gst का अमाउंट है, वो वो गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर दे। इसके रिगार्डिंग मिस्टर बी की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती। तो ये जनरल हो गया, नॉर्मली यही होता ही है। आप कभी भी देखिए कोई भी सामान परचेज करते हैं, आप टैक्स पे कर देते हो उस सप्लायर को जिससे आप खरीदते हैं सामान को। तो ये डिफ़ॉल्ट मैकेनिज्म है। तो इसमें अगर इसको हम डायग्राम के हिसाब से समझें तो इसमें होगा क्या कि दो पार्टीज हमारे इन्वॉल्व हैं, एक सप्लायर और एक रेसिपिएंट्स। तो क्या करेंगे, गुड्स गुड्स या सर्विसेज सप्लायर किसको दे देगा, रेसिपिएंट्स को। और रेसिपिएंट्स क्या करेगी, अपना पेमेंट करेगी। किस चीज़ का पेमेंट करेगी, जो भी प्राइस होगी उस गुड्स या सर्विस के प्लस gst का अमाउंट, दोनों क्या कर देगी, रेसिपिएंट सप्लायर को पे कर देगी। जैसे मिस्टर बी ने ए को पे कर दिया। अब सप्लायर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो जो gst का अमाउंट है उसको किसको दे दे, गवर्नमेंट को पे कर दे। तो सप्लायर gst का अमाउंट गवर्नमेंट को पे कर देगा। तो that is forward charge mechanism. Clear है? अब हम नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा कौन सा है, Reverse Charge Mechanism. अब देखिए रिवर्स क्या हुआ है, चार्जिंग मैकेनिज्म समझ में आ रहा है कि लाइबिलिटी किसकी है टैक्स पे करने की। फॉरवर्ड कहता था कि सप्लायर की, अब रिवर्स मतलब उल्टा होने वाला है। तो Reverse Charge Mechanism कहता है कि यहाँ पे जो टैक्स पे करने की लाइबिलिटी होगी वो किसकी होगी, रिसिपिएंट्स की होगी। मतलब जो परचेजर है गुड्स या सर्विसेज का उसकी होगी। जैसे मिस्टर ए मिस्टर बी थे तो इस केस में किसकी सब लाइबिलिटी किसकी बन जाएगी, मिस्टर बी की बनेगी, ना कि मिस्टर ए की बनेगी। तो वही चीज़ है कि Reverse Charge Mechanism में टैक्स कौन पे करेगा, पे करेंगे आपके परचेजर इंस्टेड ऑफ सप्लायर। जो goods and services का सप्लायर था वो पे नहीं करेगा, पे करेंगे आपके रिसिपिएंट्स। उसी को हम कहते हैं Reverse Charge Mechanism. अब ऐसा होगा कब, है ना? तो Reverse Charge Mechanism कुछ स्पेसिफाइड केसेस में होते हैं, लाइक इंपोर्ट्स हो गया या नोटिफाइड सप्लाईज हैं कुछ भी गुड्स एंड सर्विसेज की। तो ऐसे कुछ केसेस मेंशन है जिस केस में ये हो जाता है कि टैक्स कौन पे करेगा, रिसिपिएंट, जिसने उसको रिसीव किया है उसको gst का अमाउंट गवर्नमेंट को पे करना है। Is it clear? तो एक्ट में दो सिनेरियो दिए गए हैं, ठीक है। मतलब Reverse Charge Mechanism के लिए बेसिकली दो टाइप के सिनेरियोज लॉ ने प्रोवाइड किए। पहला उन्होंने क्या कहा कि नेचर ऑफ सप्लाई और नेचर ऑफ सप्लायर, मतलब जो भी ये कि आपका Reverse Charge Mechanism के अंदर ये आएगा या नहीं आएगा, ये डिपेंड करेगा कि आप किस गुड्स या सर्विसेज की सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ कवर की गई CGST, SGST या UTGST एक्ट के सेक्शन 9 सबसेक्शन 3 के अंदर और IGST एक्ट के सेक्शन 5 सबसेक्शन 3 के अंदर, ठीक है। तो ये दोनों ही सेक्शन 9 सबसेक्शन 3 और 5 सबसेक्शन 3 ये बेसिकली यही बता रहे थे कि इस तरह की अगर सप्लाईज हैं आपकी गुड्स या सर्विसेज की, तो उस केस में आपको Reverse Charge Mechanism के अंदर टैक्सेबिलिटी आप पे लगेगी, मतलब चार्जिंग सेक्शन क्या होगा, रिवर्स चार्ज होगा, है ना। तो मतलब आपको सप्लायर को नहीं, रिसिपिएंट्स को टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक। दूसरा सिनेरियो उन्होंने क्या कहा कि अगर कोई टैक्सेबल सप्लाईज, मतलब गुड्स एंड सर्विसेज एग्जेम्प्टेड नहीं है, टैक्सेबल वाले हैं और उसकी सप्लाई अनरजिस्टर्ड पर्सन के थ्रू रजिस्टर्ड पर्सन को की जा रही है, मतलब एक ऐसा पर्सन जो gst एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड नहीं है, उसने कोई गुड्स और सर्विस सप्लाई कर दी एक ऐसे पर्सन को जो gst एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है, तो ऐसे केस में जो gst एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है ना, उसको क्या करना पड़ेगा, उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। दैट वो रजिस्टर्ड पर्सन क्या बनेगा, रिसिपिएंट्स बनेगा, तो उस पर चार्जेबिलिटी बन जाएगी, ठीक है। ये कहाँ कवर किया गया, वो था 9 सबसेक्शन 3 में, ये 9 सबसेक्शन 4, वो IGST के 5 सबसेक्शन 3 में, ये IGST के 5 सबसेक्शन 4 में। क्लियर है? तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इन दोनों सिनेरियो को समझ लेते हैं। तो जो हमारा पहला सिनेरियो था वो था सेक्शन 9 सबसेक्शन 3 या 5 सबसेक्शन 3 के अंदर। तो वो बेसिकली क्या कहता है, नोटिफाइड गुड्स एंड सर्विसेज का केस होता है कि Reverse Charge Mechanism के अंदर जो नोटिफाइड गुड्स एंड सर्विसेज हैं, मतलब जो नेचर ऑफ सप्लाई मेंशन की गई है गुड्स एंड सर्विसेज की, ये सारी गुड्स एंड सर्विसेज क्या कहलाएंगी, RCM के अंदर आएंगी। तो as per the provision of section 9 subsection 3 of CGST, SGST, UTGST act 2070 and section 5 subsection 3 of IGST act 2017 क्या कहते हैं कि गवर्नमेंट में on the recommendation of the council by notification, GST council होती है, gst काउंसिल के रिकमेंडेशन पे गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन के थ्रू कुछ कैटेगरी के गुड्स एंड सर्विसेज की सप्लाई को मेंशन कर देगी, स्पेसिफाई कर देगी कि अगर इस तरह की सप्लाई की जाएगी तो उस केस में जो टैक्सेबिलिटी है वो रिसिपिएंट्स पे बनेगी और वो Reverse Charge Mechanism के अंदर आएगी। क्लियर है? तो टैक्स रिसिपिएंट्स को पे करना पड़ेगा। अब इस, इस तरह के कौन से गुड्स एंड सर्विसेज हैं, हम एक बार उनकी लिस्ट देख लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए हम कुछ लिस्ट ही यहाँ पे देखेंगे। तो notified goods under reverse charge, पहले हम गुड्स देखेंगे, देन हम सर्विसेज देखेंगे। तो गुड्स कौन कौन से दिए गए हैं, जो Reverse Charge Mechanism के अंदर स्पेसिफाई किए गए बाय नोटिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट कि अगर इस तरह के गुड्स में आप डील कर रहे हैं, आप सप्लाई कर रहे हैं, तो इस पे gst पे करने की लायबिलिटी जो इसको रिसीव कर रहा है, जो परचेज कर रहा है, उसकी बनेगी, ना कि सप्लायर या सेलर की बनेगी। ठीक है, वो गुड्स कौन से हो गए, जैसे कैश्यू है, काजू वगैरह आपका, cashew nuts which should not be shelled और पील्ड, मतलब वो छीले विले नहीं गए हैं, इस तरह का है। बीड़ी लीव्स जिसको तेंदू कहते हैं, जो बीड़ी पी जाती है तो एक कवर होता है उसके ऊपर ना, तो वो जो कवर होता है उसको तेंदू कहते हैं। वो एक्चुअली एक पत्ता होता है जो सुखाया जाता है, उसको रैप किया जाता है। तो ये भी किस में आ जाएगा, ये आपका रिवर्स चार्ज, मतलब बीड़ी लीव्स आप जो खरीदेगा ना, जो रिसिपिएंट्स है उसको टैक्स पे करना होगा, जो सेल कर रहा है उसको नहीं। ठीक है, इसके अलावा टोबैको लीव्स, टोबैको की जो पत्तियाँ होती हैं, सिल्क यार्न, जो सिल्क के धागे आपको पता है कि वो कीड़े से बनाया जाता है सिल्क, है ना, तो वो चीज़ यहाँ पे आ जाती है। इसके अलावा आपका आता है जैसे लॉटरी, अगर लॉटरी आपका किया जा रहा है तो वो भी इसके अंदर आता है। अब बात करते हैं कि इस तरह के गुड्स को सप्लाई कौन कर रहा होगा, सप्लायर कौन है, मतलब सप्लायर होंगे तभी तो रिसिपिएंट्स पे जाने वाला है। तो देखिए जैसे कैश्यू वगैरह एक एग्री एग्रीकल्चरिस्ट हो जो इसकी खेती कर रहा है, वो सप्लाई कर रहा है किसको, रिसिपिएंट्स को, वो सप्लाई कर दे रहा है कैश्यू बिना शेल्ड बिना पील्ड ऑफ के। तो ऐसे सिचुएशन में जो रिसीव करेगा सेलर, सॉरी परचेजर, उसको टैक्स देना पड़ेगा, सेलर को टैक्स नहीं देना पड़ेगा, मतलब एग्रीकल्चरिस्ट को टैक्स नहीं देना पड़ेगा। ठीक है, इसी तरह बीड़ी लीव्स के केस में भी एग्रीकल्चरिस्ट हो गया, टोबैको लीव्स के केस में भी एग्रीकल्चरिस्ट हो गया, और सिल्क यार्न के केस में कोई भी पर्सन जो मैन्युफैक्चरर हो, जो सिल्क यार्न को रॉ सिल्क के थ्रू बना रहा होगा, कोई भी पर्सन, तो वो भी इसी केस में आ जाएगा, वो सप्लायर माना जाएगा और वो जिसको सप्लाई करेगा उसे टैक्स देना पड़ेगा। इसका मतलब यहाँ पे Reverse Charge Mechanism इस तरह के गुड्स के केस में जो रिसिपिएंट्स होगा उसको टैक्स पे करना पड़ेगा, है ना, और वो कैसा होना चाहिए, should be a registered person. Clear है? तो ये वो नोटिफाइड गुड्स हैं जो Reverse Charge Mechanism के अंदर आते हैं। इनको सेक्शन 9 सबसेक्शन 3 और आईजीएसटी एक्ट के सेक्शन 5 सबसेक्शन 3 के अंदर बोला गया कि अगर नोटिफाइड हैं वो गुड्स या सर्विसेज तो भाई वो आरसीएम के अंदर ही आएंगे। इस तरह की कोई डीलिंग होगी तो उसमें जो रिसिपिएंट्स होगा वही टैक्स पे करेगा। अब हम बात करेंगे किसके, सर्विसेज की बात करते हैं। ठीक है, सर्विसेज में भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले सर्विसेज देखेंगे, फिर सप्लायर कौन होंगे उसके, और उसके बाद टैक्सेबल पर्सन कौन होगा, मतलब किसको टैक्स पे करना है, हम उनके लिस्ट देख लेंगे। तो सर्विसेज कौन कौन सी होगी, जैसे transport of goods by road, तो बाय रोड जो गुड्स को ट्रांसपोर्ट करने वाली एजेंसीज होती है, जो ट्रांसपोर्ट करा रही होंगी, इस तरह की सर्विस प्रोवाइडर, लीगल सर्विसेज जो देते हैं, है ना, स्पॉन्सरशिप की सर्विसेज जो दे रहे हैं, या इंश्योरेंस एजेंट की जो सर्विस दे रहे हैं, या रिकवरी एजेंट की जो सर्विस दे रहे हैं, या टैक्सी की सर्विस देते हैं थ्रू ई कॉमर्स ऑपरेटर, इस तरह की सर्विसेज को रिवर्स चार्ज के अंडर नोटिफाई किया गया, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत तरह की सर्विसेज हैं, हम एग्जांपल के तौर पर कुछ ही सर्विसेज लिखे हैं, ठीक है। इनके सप्लायर कौन होंगे, तो अगर ट्रांसपोर्ट गुड्स बाई रोड की बात करें तो गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसीज होंगी जो बेसिकली इसी का काम करेंगी, गुड्स को ट्रांसपोर्ट करती रहेंगी। लीगल लीगल सर्विस केस में कौन होगा, लीगल फर्म होंगी या एडवोकेट्स होंगे जो कि लीगल सर्विसेज प्रोवाइड करते होंगे, ये उनके सप्लायर हैं। स्पॉन्सरशिप सर्विसेज केस में कोई भी इंडिविजुअल हो सकता है, कोई भी बिजनेस पर्सन हो सकता है जो स्पॉन्सरशिप दे रहा हो, वो सर्विस दे रहा हो, तो अगर वो दे रहा है, वो सप्लायर हो गया, तो वो क्या हो गया, रिवर्स चार्ज के अंदर आ गया, ठीक है। रिकवरी एजेंट के केस, सॉरी इंश्योरेंस एजेंट की सर्विसेज कौन देगा, इंश्योरेंस एजेंट देगा। रिकवरी एजेंट की सर्विसेज कौन देगा, रिकवरी एजेंट देगा। और टैक्सी सर्विसेज कौन देगा, टैक्सी ड्राइवर देगा। तो ये वो सप्लायर हो गए इन सर्विसेज के। अगर ये सप्लायर हैं, ये सर्विसेज दे रहे हैं, तो ऐसे केस में ये सारी सर्विसेज रिवर्स चार्ज के अंदर आएंगी और टैक्स कौन पे करेगा, जो इसको रिसीव कर रहा होगा, ठीक है। तो मतलब क्या हो गया आपका, रजिस्टर्ड पर्सन, कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन जो भी गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी जिसका जा रहा होगा, गुड्स ट्रांसपोर्ट किया जा रहा होगा, वो टैक्स, उस पर टैक्सेबिलिटी बन जाएगी, ठीक है। इसी तरह लीगल फर्म एडवोकेट में भी जो भी रजिस्टर्ड पर्सन है उसको टैक्स देना होगा। या इंडिविजुअल और बिजनेस के केस में कॉर्पोरेट या पार्टनरशिप फर्म जो भी है जिसको स्पॉन्सर किया जा रहा होगा, जो सर्विस रिसीव कर रहा है वो टैक्स देगा। इंश्योरेंस एजेंट का सर्विस कौन ले रहा है, इंश्योरेंस एजेंट की सर्विस इंश्योरेंस कंपनी लेती है, तो इंश्योरेंस कंपनी क्या करेंगी, उसका gst पे करेंगे। रिकवरी एजेंट किसके होते हैं, बैंकिंग कंपनी के। रिकवरी एजेंट कस्टमर से रिकवर करके किसको देंगे सर्विस, बैंकिंग कंपनी को दे रहे हैं उनका पैसा, और वापस किसको कर रहे हैं, बैंकिंग कंपनीज को या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को कर रहे हैं। तो ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या बैंकिंग कंपनी क्या बन जाएंगे, रिसिपिएंट्स, और इन्हीं को Reverse Charge Mechanism के अंदर gst पे करना पड़ेगा। और टैक्सी ड्राइवर के केस में ई कॉमर्स ऑपरेटर, जैसे आप ओला उबर देख रहे हैं ना, रैपिडो वगैरह, तो ये क्या ई कॉमर्स ऑपरेटर है, तो टैक्सी की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। टैक्सी ड्राइवर क्या करता है, सर्विस दे देता है, कस्टमर क्या करता है, पूरा पेमेंट कर देता है। तो यहाँ पे gst किसको पे करना है, ई कॉमर्स ऑपरेटर को, ये जो ओला उबर के ओनर्स हैं उनको पेमेंट करना पड़ेगा। Is it clear? तो ये हमारी वो सर्विसेज हैं जो Reverse Charge Mechanism के अंदर आती है, जो हमारा पहला कंडीशन था, पहला सिनेरियो, ठीक है। अब हम बात करेंगे सेकंड सिनेरियो की। सेकंड सिनेरियो क्या था, सेक्शन 9 सबसेक्शन 4 या सेक्शन 5 सबसेक्शन 4 आईजीएसटी एक्ट के अंदर। वो कहता है कि जो भी अनरजिस्टर्ड पर्सन है या अनरजिस्टर्ड डीलर है, अगर वो किसी रजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई कर देते हैं, मतलब जो रिसिपिएंट्स है, जो रिसीव कर रहा है सर्विसेज, वो एक रजिस्टर्ड पर्सन है gst एक्ट के अंदर, और जो goods and services सेल कर रहा है, जो सप्लायर है, जो डीलर है, वो एक अनरजिस्टर्ड पर्सन है, तो ऐसी केस में वो सारी टैक्सेबल सप्लाईज अगर हैं, एग्जेम्प्टेड नहीं, टैक्सेबल सप्लाईज हैं, तो वो सब कहाँ आ जाएंगी, Reverse Charge Mechanism के अंदर आ जाती हैं। तो वही कहा गया कि in this case register unregistered person क्या करता है, गुड्स या सर्विसेज को सेल कर रहा है या प्रोवाइड कर रहा है किसी रजिस्टर्ड पर्सन को, तो जो टैक्स पे करने की लाइबिलिटी है वो शिफ्ट हो जाएगी उस रजिस्टर्ड पर्सन की, मतलब गुड्स या सर्विस को रिसीव करने वाले पर्सन की, ठीक है। Where such supply is taxable supply. याद रखना होगा कि वो जो सप्लाई की जा रही है रजिस्टर्ड पर्सन के थ्रू, वो एग्जेम्प्टेड सप्लाई ना हो, वो एक टैक्सेबल सप्लाई होनी चाहिए, वो एग्जेम्प्ट की लिस्ट में ना आता हो, टैक्सेबल सप्लाईज होगी तो ही ये केस एप्लीकेबल होगा।
ठीक है, तो इसका मतलब है कि Reverse Charge Mechanism exempted supply के केस में अप्लाई नहीं होता। अगर ऐसे कोई गुड्स एंड सर्विसेज हैं जो एग्जेम्प्टेड गुड्स एंड सर्विसेज की लिस्ट में आते हैं और उसको Reverse Charge Mechanism के अंदर अगर आप सोच रहे हैं कि वो आ जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एग्जेम्प्टेड सप्लाईज नहीं आने वाली हैं। एक जगह तो पूरी लिस्ट दे दी गई कि यही एग्जेम्प्टेड सब, यही आपकी Reverse Charge Mechanism की सप्लाई हो गई, और दूसरा केस दे दिया कि भाई अनरजिस्टर्ड के थ्रू रजिस्टर्ड को, लेकिन वहाँ पे मेंशन कर दिया गया टैक्सेबल सप्लाईज, एग्जेम्प्टेड सप्लाईज कहीं भी नहीं आने वाली हैं। ठीक है, इसके अलावा एक और कंडीशन दी गई इस केस में, कंडीशन थी 5000 पर डे की। मतलब गवर्नमेंट ने क्या कह दिया कि 5000 रुपये पर डे तक अगर कोई अनरजिस्टर्ड डीलर किसी रजिस्टर्ड पर्सन को कोई टैक्सेबल सप्लाईज कर रहा है तो ऐसे केस में एग्जेम्प्ट है, मतलब उस वो जो रेसिपिएंट्स है उसको gst पे करने की जरूरत नहीं, वो RCM के अंदर नहीं आएगा। ठीक है, मतलब इस तरह समझिए कि अगर सपोज करिए कि आ, कोई पर्सन है, कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन था, उसने 5000 या उससे कम की कोई सप्लाई एक दिन के अंदर आ, करी है किसी भी रजिस्टर्ड पर्सन को, ठीक है, तो ऐसे केस में RCM की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। पर यहाँ पे ध्यान देने वाली ये बात है कि पर डे टोटल 5000 है, ये नहीं कि पर सप्लायर, कि जैसे कि मान लीजिए अनरजिस्टर्ड पर्सन मिस्टर ए थे तो वो बोल रहे हैं कि हमने रजिस्टर्ड पर्सन बी को सिर्फ फाइव फाइव थाउजेंड की आज के दिन में की है, सी को भी आज ही के दिन में सिर्फ 5000 की की है, नहीं तो इस तरह से अगर देखा जाए तो 10,000 की हो गई, तो फिर ये एप्लीकेबल नहीं हुई, RCM में आ जाएगी। टोटल 5000 या उससे कम की सप्लाई अगर हुई होंगी तो RCM के अंदर आ जाएंगे, उनको एग्जेम्पशन अलाउड है। ठीक है, तो अगर हम इसको चा-, चार्ट के हिसाब से समझे तो Forward Charge Mechanism हमने क्या देखा था, फॉरवर्ड चार्ज में देखा था कि सप्लायर है, रेसिपिएंट्स है, वो गुड्स एंड सर्विसेज की सप्लाई करते हैं, वो फिर प्राइस और gst के साथ पेमेंट करेंगे और गवर्नमेंट को वो टैक्स दे देंगे, है ना, कि सप्लायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी वो दे देगा। लेकिन अगर हम Reverse Charge Mechanism के अंदर बात करेंगे तो यही चीज़ जस्ट अपोजिट होने वाली। कैसे अपोजिट हो जाएगी, सप्लायर और रेसिपिएंट तो होंगे यहाँ पे, यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज की सप्लाई भी होगी, ठीक है, लेकिन अब रिसिपिएंट जो पेमेंट करेगा वो सिर्फ और सिर्फ प्राइस पे करेगा उस गुड्स एंड सर्विसेज की, gst का अमाउंट पे नहीं करेगा, विदाउट gst प्राइस पे की जाएगी और gst का अमाउंट किसको पे कर दिया जाएगा, गवर्नमेंट को पे कर दिया जाएगा। Is it clear? तो ये फिर क्या हो जाएगा हमारा रिवर्स चार्ज, यहाँ पे रिसिपिएंट्स टैक्स पे कर रहा है। सो आई होप ये चीज़ तो क्लियर हुई होगी। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस की कि Reverse Charge Mechanism के अंदर इंपॉर्टेंट प्रोविजंस क्या है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चंस जो आते हैं कई बार चार्जिंग मैकेनिज्म के टाइप्स को क्वेश्चन पूछा जाता है, तब तो आपको ये सब बताना पड़ेगा, और कई बार पूछा जाता है कि Reverse Charge Mechanism से आप क्या समझते हो, इसके इंपॉर्टेंट प्रोविजंस को डील करिए, तो उस केस में आपको Reverse Charge Mechanism उसके प्रोविजंस बताने होंगे। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट प्रोविजंस क्या है वो हम ध्यान से देख लेते हैं। पहली बात तो क्या कि, अ, अगर आप RCM रिवर, मतलब Reverse Charge Mechanism का प्रोविजन ये कहता है कि देखिए RCM तभी एप्लीकेबल होगा जो recipients of goods and services है ना वो रजिस्टर्ड होना चाहिए, मतलब उसकी ये लायबिलिटी बनती है कि वो खुद को रजिस्टर करे ही करे। कंपलसरी रजिस्ट्रेशन का केस एप्लीकेबल हो जाता है अगर वो RCM की सप्लाईज में है, मतलब इस तरह से अनरजिस्टर्ड से खरीद रहा है या फिर वो नोटिफाइड गुड्स एंड सर्विसेज जो है उनमें से कोई चीज़ की किसी चीज़ को खरीद रहा है, अगर उसको परचेज कर रहा है तो इस केस में जो परचेजर है, जो हमारा रिसिपिएंट्स है, वो उसको रजिस्टर्ड होना ही पड़ेगा।
Irrespective of its threshold limit. Threshold limit 420 का जो कैटेगरी था वो, वो हो रहा है क्रॉस या नहीं हो रहा, उससे कोई लेना देना नहीं, आपको रजिस्ट्रेशन कराना ही पड़ेगा। कंपोजिशन स्कीम के अंदर ये एलिजिबिलिटी नहीं है। इट मीन्स व्हाट कि सपोज करिए कि आप एक कंपोजिशन डीलर थे, मतलब आपका जो रजिस्ट्रेशन हुआ था वो कंपोजिशन स्कीम के अंदर हुआ था, लेकिन अगर आप ऐसे किसी गुड्स या सर्विसेज की, अ, परचेजिंग कर रहे थे जो आरसीएम के अंदर आ गया, ठीक है, आप उसमें इन्वॉल्व हुए, आर Reverse Charge Mechanism के अंदर जो चीज़ें मेंशन थी आप उसमें किसी goods and services को खरीद लिए, तो ऐसे केस में आपको जो टैक्स पे करना पड़ेगा वो नॉर्मल रेट से पे करना पड़ेगा, ना कि आपको कंपोजिशन रेट से पे करना पड़ेगा। इसका मतलब कि आप एलिजिबल इस gst की क्रेडिट लेने के लिए भी एलिजिबल नहीं होंगे। क्लियर है? तो आरसीएम जो आरसीएम का केस जो है वो कंपोजिशन स्कीम पे एलिजिबल, अ, एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है, इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात है क्या कि Reverse Charge Mechanism के अंदर जो भी सप्लाईज की जाएंगी वो एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड नहीं की जाएंगी। एग्रीगेट टर्नओवर का डेफिनेशन, उसकी कैलकुलेशन हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, तो वहाँ पे बहुत क्लियरली बताया गया है कि आरसीएम को लिया ही नहीं जाता है। तो आरसीएम के अंदर जो भी सप्लाईज हुई होंगी उसको एग्रीगेट टर्नओवर में हम इंक्लूड नहीं करेंगे। और एग्रीगेट टर्नओवर हम क्यों करते हैं? वही थ्रेशोल्ड लिमिट वगैरह को चेक करने के लिए और टैक्सेबिलिटी वगैरह को देखने के लिए एग्रीगेट टर्नओवर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो आरसीएम सप्लाईज को एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड नहीं किया जाता। इसके अलावा क्या चीज़ है कि जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है ना Reverse Charge Mechanism के अंदर, वो कौन क्लेम करेगा? वो सिर्फ रेसिपिएंट्स क्लेम करेगा। भाई जब सप्लायर ने टैक्स दिया ही नहीं गवर्नमेंट को, रिसिपिएंट्स को gst पे करनी थी, तो फिर आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट का क्लेम भी कौन लेगा? रिसिपिएंट्स ही लेगा। सप्लायर को ये अलाउड होगा ही नहीं। लेकिन ये रहे कि वो फर्दर बिजनेस कर रहा है, वो बिजनेस को कंडक्ट कर रहा होगा तभी वो आईटीसी का क्लेम लेगा। ऐसा नहीं कि मतलब आज हुआ काम खत्म और फिर हम आईटीसी का क्लेम लेने पहुंच जाए, नहीं, आप बिजनेस कर रहे हैं कंटिन्यू और उस केस में अगर आरसीएम का कुछ भी आपने टैक्स पे किया उसके अंदर तो फिर आपको उसका आईटीसी मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ जो Important Provision वो ये है कि gst जो टैक्स मतलब है goods and service tax जो है वो आरसीएम के अंदर सिर्फ कैश ही पे की जा सकती है, मतलब इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के थ्रू ही पे की जा सकती है। इनपुट टैक्स क्रेडिट को इनिशियलाइज करके पेमेंट नहीं किया जा सकता है। क्लियर है? मतलब इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के थ्रू नहीं किया जा सकता है। आईटीसी वगैरह क्या इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के थ्रू होता है। Forward Charge Mechanism में electronic credit ledger, electronic cash ledger दोनों चीज़ें होती हैं, लेकिन आरसीएम में Reverse Charge Mechanism में सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर होता है, क्रेडिट लेजर नहीं होता है। तो अगर आपको gst पे करना है आरसीएम के अंदर तो कैश के थ्रू करना होगा, तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का यूज़ करके करना होगा। ठीक है, इसके अलावा जो Important Provision क्या है कि अगर आप Reverse Charge Mechanism आप पे एप्लीकेबल है और आप कोई goods and service सप्लाई कर रहे हैं तो आपको अपने इनवॉइस में जो इनवॉइस बना के देंगे उसमें स्पेसिफिकली उस ट्रांजैक्शन को मेंशन करना होगा कि ये रिवर्स चार्ज के अंदर आती है और इसकी जो पूरा टैक्स की पेबिलिटी है वो रिवर्स चार्ज के अंदर है। तो मतलब ये चीज़ आपको RCM के अंदर वो ट्रांजेक्शन है वो स्पेसिफाई करना पड़ेगा किसको, सप्लायर को अपनी इनवॉइस में। सिमिलरली जो RCM पे करेगा, मतलब जो Reverse Charge Mechanism के अंदर पर्सन आ रहा है, मतलब रिसिपिएंट्स, उसको भी अपनी tax invoice, self tax invoicing कहते हैं उसको, तो उसको भी उसमें टैक्स इनवॉइस में मेंशन करना पड़ेगा कि भाई ये पर्टिकुलर सप्लाई, ये पर्टिकुलर गुड्स या सर्विस मैंने रिसीव की है अंडर RCM, ठीक है। इसका मतलब इसकी टैक्सेबिलिटी मेरे ऊपर बनती है। इसके अलावा क्या चीज़ है कि अगर कोई एडवांस पेमेंट किया गया है, है ना, रिवर्स चार्ज के अंदर कोई एडवांस पेमेंट किया गया है तो वो टैक्सेबल हो जाएगा gst के अंदर। नेक्स्ट क्या कहते हैं कि अगर रिवर्स चार्ज का केस है तो टाइम ऑफ सप्लाई आप कब मानेंगे? तो टाइम ऑफ सप्लाई के लिए उन्होंने कहा कि कुछ डेट्स दी और उन्होंने कहा कि earliest of the following dates, मतलब जो सबसे पहले आ जाएगा उसी डेट को आप टाइम ऑफ सप्लाई मान लेंगे, क्योंकि जैसी सप्लाई एग्जिस्ट होगी वैसे ही आपकी टैक्सेबिलिटी इंपोज हो जाएगी। तो सप्लाई का टाइम कब माने? तो उन्होंने कहा कि अर्लीस्ट, इन दोनों में से जो अर्ली होगा। पहली चीज़ क्या थी कि आपको गुड्स किस दिन रिसीव हो रहा है या किस दिन पेमेंट हुआ है, उन दोनों में देखिए date of receipt of good या डेट ऑफ पेमेंट, ठीक है, या फिर date of immediately after thirty days from the invoice. अगर गुड्स का केस है तो इनवॉइस बनने के तीस दिनों के, जस्ट तीस दिनों के अंदर, और अगर सर्विसेज का केस है तो साठ दिनों के अंदर, ठीक है, आपको ये देखना पड़ेगा। ये अब इसमें से जो भी डेट पहले होगी वही डेट आपकी क्या बन जाएगी, टाइम ऑफ सप्लाई बन जाएगी। तो टाइम ऑफ सप्लाई के लिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं इसी में। देखिए कंडीशन तो हमें पता है कि इसी डेट में जो अर्लीस्ट होगा वो हमारा टाइम ऑफ सप्लाई बन जाता है। तो एग्जाम्पल से समझिए कि मान लीजिए मिस्टर ए ने एक अनरजिस्टर्ड वेंडर से 28 अक्टूबर 2017 को कुछ सामान परचेज किया, ठीक है। अब ये जो गुड्स है वो डिलीवर कब किया गया एक ही वर्क प्लेस पे 29 अक्टूबर 2017 को। कंप्लीट पेमेंट जो मतलब ए ने पूरा पेमेंट कर दिया उसका, वो फर्स्ट नवंबर 2017 को पेमेंट कर दिया। अब चूंकि हमें पता है कि जो ए है उन्होंने अनरजिस्टर्ड वेंडर्स के थ्रू ये चीज़ परचेज़ किया और एक रजिस्टर्ड पर्सन थे, तो ऐसे सिचुएशन पे gst Reverse Charge Mechanism के अंदर आ जाएगी और ए को gst पे करना पड़ेगा, ठीक। अब क्वेश्चन उठता है कि सप्लाई, टाइम ऑफ सप्लाई है क्या इस केस में? तो इस केस में अर्लीस्ट ऑफ द डेट कौन सी होगी, date of receipt of goods या डेट ऑफ पेमेंट या थर्टी या सिक्सटी, थर्टी सिक्सटी डेट तो बहुत लास्ट में हो जाएगा। पेमेंट डेट फर्स्ट नवंबर है और रिसीविंग डेट क्या ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर। तो इस केस में जो हमारा टाइम ऑफ सप्लाई होगा वो कौन सा हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर हो जाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से हमारा टाइम ऑफ सप्लाई कैलकुलेट होता है। सो आई थिंक आपको RCM से रिलेटेड सारे प्रोविजंस याद हो गए होंगे, समझ में आ गए होंगे। Forward charge, reverse charge mechanism होता क्या है, कैसी चीज़ें होती हैं। So wish you all the best, thank you so much.